Hello everyone, welcome to WiFi Study which a part of Unacademy group. दोस्तों आज की क्विज वीडियो में हम देखने वाले हैं जीके के कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा और कितने क्वेश्चंस के आंसर आप सही कर पाते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों ये जो क्विज सीरीज चल रही है हमारी, इसको रेगुलर फॉलो करने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। पसंद आती है वीडियो तो वीडियो को लाइक करके अपने सभी दोस्तों के साथ में भी शेयर कर दिया करें। देखिए अनअकैडमी प्लस पे अगर आपने अभी तक कोई सब्सक्रिप्शन ज्वाइन नहीं किया है और आप किसी एग्जाम की कंप्लीट तैयारी करना चाहते हैं तो अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करके आप कंप्लीट तैयारी कर सकते हैं। अनअकैडमी प्लस के क्या क्या बेनिफिट्स हैं वो मैं बता देता हूँ एक बार आपको। देखिए अनअकैडमी प्लस पे आपको लाइव क्लासेस मिलती है, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज मिलते हैं दोस्तों, पर्सनल गाइडेंस मिलती है, test analysis, expert guidelines, study material, study planner, doubt clearing session और भी बहुत सारी चीज़ें हैं दोस्तों जो अनअकैडमी प्लस पे आपको मिलती हैं, जो एक एग्जाम क्लियर करने के लिए रिक्वायरमेंट होती है। और आप इसमें जब भी आप किसी भी कैटेगरी में सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करेंगे तो आपको स्टडी टेन कोड अप्लाई करना है, ठीक है। और जब आप स्पेशल क्लास के लिए एनरोल करेंगे यानी कि फ्री क्लास देखना चाहेंगे तब भी आप इस कोड को अप्लाई करके देख सकते हैं भाई, ठीक है। बाकी ssc में देखिए दोस्तों कॉम्बैट आ रहा है जो कि पाँच दिसंबर को यानी कि संडे को है बारह बजे, जिसमें आपको चालीस क्वेश्चन दिए जाएंगे, उसमें आपको सॉरी तीस क्वेश्चन दिए जाएंगे, चालीस मिनट में आपको करने हैं। उसमें आप हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप विन कर सकते हैं और भी बहुत सारे प्राइज़ है जो आप जीत सकते हैं, ठीक है। तो आप इसमें एनरोल करने के लिए भी दोस्तों आपको ये स्टडी टेन कोड का यूज करना है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बाकी आप सफलता बैच स्टार्ट जो स्टार्ट हो रहा है सफलता बैच ज्वाइन कर सकते हैं आठ दिसंबर से। और देखिए ssc के प्राइस आप चेक कर सकते हैं, ssc में क्या क्या प्राइस है one month, three month, six month और वन ईयर, टू ईयर में। और ये प्राइस आप देख के आप ये भी ज़रूर ध्यान रखिएगा कि जब आप स्टडी टेन कोड अप्लाई कर लेते हैं तो ये जो प्राइस है ट्वेंटी फोर मंथ के दोस्तों तीन सौ पच्चीस हो जाते हैं, बारह महीने के प्राइस पाँच सौ बयालीस हो जाते हैं और छः महीने के दोस्तों नौ सौ हो जाते हैं। तो आप बिल्कुल सही तरीके से देख के ही ज्वाइन करिएगा। जो सबसे बेस्ट सब्सक्रिप्शन है आपके लिए, आपकी तैयारी के लिए, वो चौबीस महीने का है, जिसमें आपको तीन सौ पच्चीस रुपये पर मंथ ही केवल पेड करने हैं। और दोस्तों आप टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हैं Saurabh Malik ऑफिशियल को, जिसमें आपको हर एक वीडियो का पीडीएफ और लिंक मिल जाती है। बाकी मेरी दो स्पेशल क्लासेस होती हैं अनअकैडमी पर, ठीक है। एक तो एक सिलेक्शन सीरीज़ है और एक जीके नाइट क्विज है। सिलेक्शन सीरीज़ आपकी ढाई बजे होती है और नाइट क्विज रात के ग्यारह बजे रेगुलर क्लास होती है। चलिए तो शुरू करते हैं आज के सेशन को, प्लीज़ एंड तक देखिएगा। दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, पारिस्थितिकी का संबंध किससे है, यानी कि इकोलॉजी डील्स विद। और देखिए आपको हर एक क्वेश्चन में कुछ समय दिया जाएगा ताकि आप उस क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में भी बता सकें। और इस क्वेश्चन का जो सही उत्तर होगा दोस्तों वह होने वाला है जीवों और उनके पर्यावरण के बीच संबंध को दोस्तों क्या कहते हैं, पारिस्थितिकी का संबंध यानी कि इकोलॉजी इसको कहते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही बेसिक और इजी क्वेश्चन था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, फाइलेरिया किसके कारण होता है, यहाँ पे पूछा जा रहा है दूसरे क्वेश्चन में।
फाइलेरिया is caused by, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा दोस्तों, फाइलेरिया मच्छर से होता है, मॉस्किटो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, फाइलेरिया मच्छर के कारण होता है और फाइलेरिया एक परजीवी रोग है। ठीक है, चले क्वेश्चन आता है दोस्तों, गोवा शिपयार्ड लिमिटेड की स्थापना में हुई थी। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ दोस्तों, गोवा शिपयार्ड लिमिटेड की स्थापना कब हुई थी, तो ये हुई थी आपकी 1957 में। ठीक है, 1957 में हुई थी गोवा शिपयार्ड लिमिटेड की स्थापना 1957 में हुई थी। यह भारत के पश्चिमी तट पर एक अग्रणी दोस्तों जो कि 1901 से 2015 प्रमाणित शिपयार्ड है, जो रक्षा मंत्रालय भारत सरकार के प्रशासनिक नियंत्रण के नियंत्रण में कार्य करता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आता है, डी आर डी एल का अर्थ क्या है? तो डी आर डी एल का अर्थ है defence research and development laboratory, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, defence research and development laboratory. तो ये आप लोगों को याद रखना है। ठीक है, चले भारतीय सेना के पहले भारतीय सेना अध्यक्ष कौन थे? काफी बढ़िया, भारतीय सेना के पहले भारतीय सेना अध्यक्ष कौन थे, सॉरी सेना अध्यक्ष कौन थे? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा general Maharaja Rajendra Singh, right answer B होने वाला है दोस्तों। ठीक है, और इनके बारे में अगर मैं बात करूं दोस्तों, जनरल महाराजा राजेंद्र सिंह भारतीय सेना के पहले भारतीय सेना अध्यक्ष थे। जनरल महाराजा श्री राजेंद्र सिंह जडेजा दोस्तों 15 जून 1899 से यानी कि 1899 से 1 जनवरी उन्नीस सौ चौंसठ नाइनटीन सिक्सटी फोर तक इनका जो रहा है, आ, मतलब इनका जीवन काल रहा है। और जिनमें अगर मैं बात करूँ राजेंद्र सिंह जी के बारे में, तो नाम से भी इनको इन, इनको एक नाम से और भी जाना जाता है, और इनका नाम था के एस राजेंद्र सिंह जी। ठीक है, तो ये इनका मतलब कई कई बार आपको ये भी नाम देखने को मिल सकता है। भारतीय सेना के पहले सेना अध्यक्ष थे ये, और फील्ड मार्शल के एम के बाद दूसरे भारतीय दूसरे भारतीय थे, ये भी आप लोगों को याद रखना है। चलिए एफ आर एस का अर्थ बताइए आप लोग। दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा रॉयल सोसाइटी फिलो, यानी कि फिलो और रॉयल सोसाइटी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, पृथ्वी से चंद्रमा की ओर दागे गए रॉकेट का प्लान वेग किससे छुटकारा पाने का वेग है?
तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा दोस्तों वह क्या होने वाला है? बिल्कुल आ, सही उत्तर कर रहे हैं आप लोग। और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वह होने वाला है पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण खिंचाव से, ठीक है ना। तो right answer is option B. पृथ्वी से चंद्रमा की ओर दागे गए रॉकेट का पलायन वेग दोस्तों पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण खिंचाव से छुटकारा पाने का एक वेग है। अगला क्वेश्चन आता है आपका जी ए टी टी यानी कि general agreement on tariffs and trade क्या है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ध्यान से पढ़िए। बिल्कुल दोस्तों ये दोनों ही सही है, ठीक है, यानी कि प्रत्याशित करने के उद्देश्य से गैर कम्युनिस्ट देशों के बीच उन्नीस सौ सैंतालीस में अंतर्राष्ट्रीय समझौते पर हस्ताक्षर किए गए, पहला बिल्कुल सही है। समझौता जो व्यापार रियासत के साथ सौदेबाजी को व्यवस्थित और प्रोत्साहित करने अपने लक्ष्य को प्राप्त करना चाहता है, ये भी बिल्कुल सही है, यानी कि बहुत करेक्ट होंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भारत में प्रवाल भित्तियाँ पाई जाती है, coral reefs in India can be found in, तो राइट आंसर बताइएगा दोस्तों। बिल्कुल सही है दोस्तों, रामेश्वर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। भारत में प्रवाल भित्तियाँ दोस्तों रामेश्वर में पाई जा सकती है। तमिलनाडु तट पर प्रवाल भित्तियाँ रामेश्वर के पास एक खाड़ी में और मन्नार की खाड़ी में स्थित है। दोस्तों सुरक्षा के लिए बिजली की घरेलू आपूर्ति के लिए मेन में इस्तेमाल होने वाली फ्यूज वायर धातु से बने होते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है लो मेल्टिंग पॉइंट, यानी कि D is the right answer. सुरक्षा के लिए दोस्तों बिजली की घरेलू आपूर्ति के लिए मुख्य आ, में उपयोग किए जाने वाले फ्यूज जो तार होते हैं वो निम्न गलांक वाले होते हैं, यानी कि लो मेल्टिंग पॉइंट वाले होते हैं, ठीक है, ये आप लोगों को याद रखना है। दोस्तों स्वर्ण मंदिर अमृतसर भारत का है, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होने वाला है क्या होगा दोस्तों? बिल्कुल सही आंसर। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो बोथ, यहाँ पे देखिए जो है ना स्वर्ण मंदिर जो दोस्तों अमृतसर में है वो लार्जेस्ट गुरुद्वारा भी है और ओल्डेस्ट भी है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वह आपका सी होगा, ठीक है जी, सी यहाँ पे राइट आंसर होने वाला है। अगला क्वेश्चन, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान जर्मनी पश्चिमी मोर्चे पर वर्दुन की लड़ाई में हार गया था और रोम रोमानियों ने पूर्वी मोर्चे पर युद्ध की घोषणा वर्ष में की थी, ये आपको बताना है।
तो ये घोषणा की गई थी दोस्तों 1916 एडी में। तो राइट आंसर इज सी, ठीक है ना। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भारी जल परियोजना और उर्वरक संयंत्र किसके प्रसिद्ध उद्योग हैं? तो भारी जल परियोजना और उर्वरक संयंत्र किसके प्रसिद्ध उद्योग हैं? तो उड़ीसा यहाँ पे राइट आंसर होने वाला है, Orissa is the right answer. दोस्तों हामिद कर, करजई को अफगानिस्तान का राष्ट्रपति चुना गया था किस वर्ष में? हामिद करजई को अफगानिस्तान का राष्ट्रपति चुना गया था तो आ, ये चुना गया था दोस्तों 2002 में, ठीक है ना। तो राइट आंसर इज सी, ये सी हो जाएगा। हामिद करजई को 2002 में अफगानिस्तान का राष्ट्रपति चुना गया था। करजई दोस्तों प्रशासन राष्ट्रपति हामिद करजई के अधीन अफगानिस्तान की सरकार थी, जो तालिबान सरकार को उखाड़ फेंकने के बाद दिसंबर 2001 में अफगानिस्तान राज्य के प्रमुख बने थे। और करजई 2002 में दोस्तों लोया जिरगा में अफगानिस्तान संक्रमणकालीन प्रशासन के अंतरिम अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किए गए थे। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ दोस्तों क्योंकि ये क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है, क्योंकि अफगानिस्तान से रिलेटेड भी अगर कोई क्वेश्चन बन सकता है तो उसमें से एक ये भी हो सकता है। और अभी जो अभी तो देखिए तालिबान का दोबारा से वहाँ पे वो हो गया है, मतलब सरकार बना ली है तालिबान ने। बट अगर मैं बात करूँ इससे पहले जो अशरफ गानी थे, अशरफ गानी इससे पहले जो यहाँ पे अफगान अफ, आ, तालिबान से पहले वहाँ के पीएम थे, तो ये भी आप लोगों को याद रखना है, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ड्रोन कप किस खेल से संबंधित है? अशरफ गानी प्रेसिडेंट थे, सॉरी पीएम मैंने बोल दिया। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा फुटबॉल, ठीक है ना। डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? फुटबॉल से, तो ये भी आपको याद रखना है। डूरंड कप फुटबॉल के खेल से जुड़ा है। यह जो टूर्नामेंट है दोस्तों एशिया का सबसे पुराना और दुनिया का तीसरा सबसे पुराना फुटबॉल टूर्नामेंट है, ठीक है, याद रखिएगा। क्वेश्चन आता है संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कहाँ हुई थी? दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी कैलिफोर्निया यूनाइटेड स्टेट अमेरिका में, यूनाइटेड स्टेट में। और इसकी स्थापना जो हुई थी दोस्तों 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी, 24 अक्टूबर 1945 में हुई थी, ठीक है। तो ये आप लोगों को याद रखना है। और इसका जो मुख्यालय है वो न्यूयॉर्क संयुक्त राज्य अमेरिका यानी कि यूएसए में है, ये आप लोगों को याद रखना है। दोस्तों प्रथम अंतर्राष्ट्रीय शांति कांग्रेस का आयोजन लंदन में कब हुआ था?
तो देखिए प्रथम अंतर्राष्ट्रीय शांति कांग्रेस का आयोजन लंदन में कब हुआ था? ये हुआ था 1843 एडी में। तो राइट आंसर इज सी, ये आप लोगों को याद रखना है। पानी के नीचे पनडुब्बी से पानी की सतह पर वस्तुओं को देखने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले उपकरण, तो पेरिस्कोप दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ठीक है, पानी के नीचे पनडुब्बी से पानी की सतह पर वस्तुओं को देखने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाला उपकरण क्या होता है? पेरिस्कोप होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट दोस्तों, डॉक्टर जाकिर हुसैन थे। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ डॉक्टर जाकिर हुसैन क्या थे, तो डॉक्टर जाकिर हुसैन भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति थे दोस्तों। तो सी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति। क्वेश्चन आता है आपका, जी फिफ्टीन किसका आर्थिक समूह है? जी फिफ्टीन किसका आर्थिक समूह है दोस्तों, जल्दी बताइए। तो जी फिफ्टीन दोस्तों आर्थिक समूह है तीसरी विश्व राष्ट्र राष्ट्र का, यानी कि right answer is option C. देखिए मैं आपको ना बीस बीस क्वेश्चन करके ये सीरीज इसलिए करा रहा हूँ, आप चाहे ये पूरी एक वीडियो में देख रहे हैं चाहे अलग अलग शॉर्ट वीडियोज़ में देख रहे हैं, बीस बीस क्वेश्चन का आप प्रैक्टिस कर सकते हैं कि बीस में से कितने सही हुए, नेक्स्ट बीस में से कितने सही हुए। थोड़ा सा रेगुलरिटी के साथ में अगर देखेंगे मज़ा भी आएगा और प्रैक्टिस भी अच्छे से होगी। ठीक है, बाकी जो मैं टॉपिक वाइज और डिटेल की वीडियो बना रहा हूँ वो आपको कैसी लग रही है नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर आपने नहीं देखी है तो सर्च करके देख लेना और या फिर चैनल पे जाके देख लेना, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, आपको लगातार ये वीडियोज़ मिलती रहेंगी। ठीक है, और जी फिफ्टीन दोस्तों क्या है? जी फिफ्टीन तीसरी दुनिया के राष्ट्रों का एक आर्थिक समूह है। जी फिफ्टीन समूह में सूचीबद्ध देश जो है अल्जीरिया है, अर्जेंटीना है, ब्राज़ील है, चिली है, मिस्र, Bharat, Indonesia, Iran, Jamaica, Kenya, Malaysia, Mexico और भाई कौन सा है, नाइजीरिया है, पेरू है, श्रीलंका है, वेनेज वेनेजुएला है, जिम्बाब्वे, ये सभी देश दोस्तों इसमें हैं, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं एंड इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। और देखिए गाइज, एक बहुत ही अच्छा फीचर जो कि अनअकैडमी पर आपको मिल जाता है, जहां पे आप रिपोर्ट कर सकते हैं कोई भी inappropriate content in the video. मतलब वीडियो में आपको कुछ भी ऐसा लगता है जो कि स्टडी से रिलेटेड नहीं था, तो आप उसको रिपोर्ट करके अपना प्राइज़ विन कर सकते हैं। ठीक है, नीचे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक फॉर्म मिल जाएगा जिसमें आप ये चीज़ें भेज के, और जो सबसे पहले भेजेगा उसको प्राइज़ मिलेगा। ठीक है, बाकी thank you so much guys, channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, बेल आइकन को ऑन रखिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना भूलिएगा मत। ठीक है, और देखिए अनअकैडमी पर मेरी दो स्पेशल क्लासेस हो रही है, इसके बारे में मैं बता देता हूँ। एक तो दिन में होती है दोस्तों ढाई बजे, ठीक है, और एक होती है रात को ग्यारह बजे। दोनों ही इंपॉर्टेंट है और दोनों क्लासेस को आप कैसे देख पाओगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्रोफाइल का लिंक आपको मिल जाएगा, अनअकैडमी प्रोफाइल का लिंक, उस पर क्लिक करना है, फॉलो कर लेना है और फॉलो करते ही आपके पास नोटिफिकेशंस आने स्टार्ट हो जाए हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.